पहले एक अक्टूबर को मद्दान होना था, जिसके बाद से तेवहार की वज़े से चुनायोग ने ये फैसला लिया है हरियाडा विधानसवा चुनाओं से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आया है चुनाओं आयोग ने हरियाडा विधानसवा चुनाओं के तारीकों में बदलाओ किया है हरियाडा में अब 5 अक्टूबर को मद्दान होगा वही 8 अक्टूबर को मत गड़ना होगी साथ ही हरियाडा जम्बू कस्मीर के चुनावी नतीजे 8 अक्टूबर को एक साथ घोसित किये जाएंगे हरियाडा में पहले 1 अक्टूबर को मद्दान होना था जिसके बाद से तेवहार की वज़े से चुनायोग ने ये फैसला लिया है हरियाडा जम्बू कस्मीर के चुनावी नतीजे 8 अक्टूबर को एक साथ घोसित किये जाएंगे हरियाडा में पहले 1 अक्टूबर को मद्दान होना था जिसके बाद से तेवहार की वज़े से चुनायोग ने ये फैसला लिया है हरियाडा जम्बू कस्मीर के चुनावी नतीजे 8 अक्टूबर को एक साथ घोसित किये जाएंगे हरियाडा में पहले 1 अक्टूबर को मद्दान होना था जिसके बाद से तेवहार की वज़े से चुनायोग ने ये फैसला लिया है हरियाडा जम्बू कस्मीर के चुनावी नतीजे 8 अक्टूबर को एक साथ घोसित किये जाएंगे हरियाडा में पहले 1 अक्टूबर को मद्दान होना था जिसके बाद से तेवहार की वज़े से चुनायोग ने ये फैसला लिया है हरियाडा जम्बू कस्मीर के चुनावी नतीजे 8 अक्टूबर को एक साथ घोसित किये जाएंगे हरियाडा में पहले 1 अक्टूबर को मद्दान होना था जिसके बाद से तेवहार की वज़े से चुनायोग ने ये फैसला लिया है हरियाडा जम्बू कस्मीर के चुनावी नतीजे 8 अक्टूबर को एक साथ घोसित किये जाएंगे हरियाडा में पहले एक अक्टूबर को मद्दान होना था जिसके बाद से तेवहार की वज़े से चुनायोग ने ये फैसला लिया है